तो अभी वो वक्त आ चुका है जबकि मेरे पास उजी है और मेरे ऑपोनेंट के पास M249 तो क्या लगता है भाई आप लोग को क्या हम ये फाइट जीत सकते हैं मतलब माख़सम भाई आज हम इत्यास बदलने वाले हैं अज़े भाई बाई समझ के बोर रहा है आप अगर हमारी चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार आप वुजियो देखिए तो फिर से सुआगा थे आप लोग का एक और प्लियर अन्नोन्स बैटिल ग्राउंड वर्सन के आर की गेम प्ले वीडियो में और यहाँ पे हम उतरते हैं लिप आपका में जहाँ पे पांस से साथ डूओ आई होती है आया होता है और हम लिप आपका की इस रोट साइट बिलिंग में मतलब एकदम साइट पे उतरते हैं थाकि छे साथ डूओ के बीच में हम न पिस जाए तो यहाँ पे हम जल्दी जल्दी लूट करने की कोसिस करते हैं फिर एनिमी के उपर चड़ने की कोसिस तो यहाँ पे थोड़ा बहुत लूट करने के बाद जब मैं बाहर की दरब एनिमी के साइट फ्लैंक मानने की कोशिस करी रहा होता हूं तब मुझे एक दो बहुत नजर आ जाते हैं मतलब एक ही बहुत गाइस और यहाँ पे हमारा टीम मेट भाई मार करना चालू कर देते हैं कि एनिमी कहाँ है तो हम चल पड़ते हैं भाई सिधा एनिमी के ओड लेकिन हमारा टीम मेट भाई तबी ये कॉल देता है इन्ही screaming मतलब भाईने एनेमी को बहुत सारा डैमेज दिया लेकि जब पुस्थाओं कि एनेमी कहा है तो वो बोलता है कि लाल घर में एनेमी नहीं है एनेमी जो है फ्लू घर में मैं में खर बहुत था मैं तो मैं भाई को बोलता और यह बंदा काईस मर जाता है मतलब इनके एक बंदे को ओ भाई तो इधर पर एक बंदा था तो पहले वाले टीम के एक बंदे को एनिमीना नॉक डाल चुका था और दूसरे को मैंने मार दिया तो वह अल्डेट हो गया लेकिन इसका टीममेट भई अभी इधर है और यह बह प्रेयोग करते हुए मतलब मुझसे लेके हाथ हाथ सबस्तुति लेते हुए मुझे पता है गाईस आप लोग का हैकर हैकर फिलिंग आ रहा है पर ये कॉमन सेंसे गाईस उसने इधर स्मोक किया मैं था उस बिल्डिंग के उपर तो वो इधर ही कबर लेंगा ना भाई तो मैं इधर पर आके सीधा एम रखके दे धड़ाधर और मेरे वो क्या गयता है पॉइंट के आसपास सफेद लाल प्रॉस बन रहा था तो मैंने भी मारना नहीं चोड़ा और इधर पर यह डूओ फिनिस करने के बाद लिपाफका का फाइट अभी भी जाड़ी था तो हम चलते हैं सिधा उन लोग की तरब जो लोग लिपाफका में अभी भी फाइट कर रहे थे तो हम बंदे के बहुत ही किलोच आ चुके थे इस घर में आने के बाद पता चलता है कि सामने वाले लाल घर के उपर ही बंदा है तो मैं अपने टिममेट को बोलता हूं कि भाई आप इधरी बैटके कवर दनी की कोशिस करो या देखो एनेमेट भाग न जाए और मैं फ्लैंक देने की कोशिस करता हूँ तो यह बात सुनके हमारे टिममेट यह बोलते हैं तो भाई के माईक में से टीवी में news का sound साइड में रकते हैं और हम फ्लैंक देते हैं और हमारे भाई काल देते हैं कि आप जाओ मैं कवर दूँगा तो हम उस enemy के ठिक सामने वाले घर पे पुड़ा फ्लैंक करके आ चूपे हैं तो यहाँ पे आने के बाद मेरे पास नेट तो नहीं था पर मेरे पास एक मॉली था मैं मॉली उसके घर में फेक देता हूँ क्या पता भाई के आग लग जाए और तभी ही हमारे घर के टिक नीचे से फूट में जाना स्टार्ट हो जाता है और मुझे भाई का किल मिल जाता है मतलब आग लग गया भाई के पीचे लेकिन भाई हमारे close में और बंदे आ चुके हैं लेकिन भाई वो एक BOT होता है तो यहाँ पे हमें लगता है कि मतलब हमें लगता है कि Lipop का पुरा क्लियर हो चुका है तो इसलिए हम थोड़ा बहुत लूट कर लेते हैं लेकिन भाई हम लूट घरी रहे होते हैं और तभी लिपापका में गाड़िया घुसना चालू हो जाती है तो भाई बोलते हैं कि लाल कलर का डासिय लिपापका में आके रुका है और मैं हगने वाला हूँ अगर मेरे हाथ में एपल होता तो ये पक्का नौक होता और इधर पर इन लोग का फाइट स्टार्ट हो चुका था तो हम भी फाइट में इन्वाल्ब होने जा रहे हैं तो इधर पर आके मैं एक एनिमी का किल चोड़ी कर लेता हूँ लेकिन तब ही हमारा टीममेट भाई ही भाई हमारे नौक हो जाते हैं और हमारे भाई ये भी कॉल देते हैं कि उनके सामने एक प्लियर बचा हुआ है लेकिन अभी रिस्क का बात जो है हमारे उपर भी एक बंदा है दूसरे डूओ का तो भाई हमारे क्या ही कैम कर रहे थे हमने उसको मार दिया तो आप लोगों भी दिख रहे हैं भाई मार दिया प्राइब भाई यार इधर पर यह डूओ अल्डेड हो जाता है मतला मेरे को लगाए नहीं था भाई मैं लोगों मार पाऊंगा और हमारे भाई क्यों नौक हो जाता है उस जिसका एक्स्क्यूज भाई देते हैं तो भाई के गन का स्कोप नहीं खुलता इसलिए भाई हमारे मार नहीं पाते हैं नेट का पिन ठिक खुल जाता है लेकिन भाई का स्कोप नहीं खुलता दरवाजे में चावी डालने से दरवाजा खुल जाता है लेकिन भाई का स्कोप नहीं खुलता पैंड का जिप खुल क्या बोलते हैं भाई ओ भाई सिवाए एक बॉट के इलावा तो हम उसे मार के निकल जाते हैं वहां से और प्लेन ड्रॉप कहां गिडा रहा है वो देखने के लिए हम आगे बढ़ते हैं लेकिन भाई तभी हमारा टीमेट कॉल देता है कि बैरेल इस ओपी गन अगर आप लोगों ने से सही से चलाया हो और मैं ये बगी फोड़ने की कोशिस करी रहा होता हूं तभी मेरे पीछे से क्या ही फाइरिंग आके मुझे नौक कर दिया जाता है लेकिन कोई नहीं मेरा टीमेट मुझे तुरंट वहीं पे नौक खोल देता है और फिर से दोबारा जिंदा होने के बाद मुझे देखता ही कि सामने वाले सेक के पीछे एक पगी अटका हुआ है मेरा मतलब कि मटके में अटका हुआ कुछ नहीं यार तो ये बंदे को मैं बहुत ही डेमेज देता हूँ लेकिन मैं नौक या किल नहीं कर पाता है लेकिन डेमेज देने के थोड़े दिर बाद ही मेरा टीमेट उसे किल कर देता है तो अभी यह आपे बसता है सैक के अंदर बाला बंदा तो हम सोचते ही कि डाइरेक्ट उस पर रस करते हैं और जब हम ये करने जाते हैं भाई तब क्या ही सिन होता है भाई मतलब बंदे ने मेरा तो 70% हेल्थ खाही लिया उपर से मेरे टीमेट को नौक भी कर दिया तो अब अगर बंदा डूओ रस करता है तो हम यहीं पे निपड़ जाएंगे अगर आप लोगों ने इसे ठीक से चला लिया हो भाई मतलब बाई का नौक होके क्या ही दान लिकलना है भाई तो इसके बाद हमारे उपर जोन बनता नहीं तो हम काड़ी लेके सीधा जोन पे जाते हैं जो कि प्रिजॉन के साइड वाले घर के उपर होता है जोन और वो जोन पे एक ही घर होता है और वो घर के पास जाने के पहले ही हमारे पीछे गाड़ी पढ़ जाता है लेकिन भाई हम जैसे तैसे करके उस गाड़ी से बज़के ये घर पकल लेते हैं और इधर पे थोड़े दर होल्ड करने के बाद पता चलता है कि बही वो गाड़ी दुवारा हमारे तरफ आ रहा है तो अभी वो वक्त आ चुका है जबकि मेरे पास उजी है और मेरे ओपोनेंट के पास एम टू फोर नाइन तो क्या लगता है भाई आप लोगो को क्या हम ये फाइट जीत सकते हैं मतलब माख़़म भाई आज हम इत्यास बदलने वाले हैं ये नित्यास प्लेशन मतलब एक्सप्रेशन को तोड़ा काबू में लग लिया था यार मेरा टीममेट वान एच्पी नहीं बचा मतलब भाई उजी से M249 को पेल दिया भाई ओ भाई तो भाई किसी के लिये नहीं किसी के भी लिये नहीं सिर्फ इस उजी वर्सेश M249 फाइट के लिए आप लोग अगर नए आये हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो यार अब उजी की गोली मारो या M249 की गोलिया मार के चन्नी कर दो बटन को पर लाल कलर का बटन दबना चाहिए कर दो यार सब्सक्राइब तो इधर भी इन लोग को मारने के बाद L.I.P.3 होता है मतलब हम दोनों को छोड़के और एक बंदा होता है तो हम गाड़ी लेके निकल पड़ते हैं उस बंदे को ढूणने और गाड़ी लेके हम जोन पे इधर उधर भटे की रहे होते हैं लेकिन तब ही मतलब भाई हम लोगों को ऐसी उमीद ही नहीं थी तो कोई बात नहीं यार ऐसे सिन होते रहेंगे और हम लोग मचाते रहेंगे लेकिन आप लोगों को अगर हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो पे लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार और मिलते हैं अगली वीडियो में सिनारा कि वेस में आशो इश्रण वीडियो।